हेलो स्टूडेंट्स, हमने 9th class की पोइम की थी the lake Isle of Innisfree. कई बच्चों की डिमांड आ रही थी कि मैडम इसके क्वेश्चन आंसर वर्ड मीनिंग करवा दो, तो आज मैं आपको the lake Isle of Innisfree by William Butler Yeats के वर्ड मीनिंग और क्वेश्चन आंसर करवाऊंगी, तो ध्यान से समझें। तो आपने पोइम अगर ध्यान से देखी होगी तो इनिशफ्री का मतलब है the name of island, island का नेम है इनिशफ्री, एक द्वीप का नाम है। आइले क्या है? आइसलैंड, आइलैंड। क्ले, ये आइसलैंड बोल देते हैं बच्चे कई बार, तो ये आइसलैंड नहीं है बेटा, ये आइलैंड है, ये आइले है, ठीक है। Isle means island. Clay, clay means mud, जिसको मिट्टी या गारा बोलते हैं। Wattles, twisted stick for making fences. Glade, glade means क्या था? Open space. Dropping, falling in drops. Veil, veil यानी पर्दा, कर्टेन। क्रिकेट, क्रिकेट देखो हमने समझाया था पोएम में भी, क्रिकेट एक तो होता है क्रिकेट जो बैट के साथ खेलते हैं ना, बॉल के साथ खेलते हैं, वो क्रिकेट अलग होता है। ये क्रिकेट यहाँ पे क्या है? सिंगिंग इन इंसेक्ट है, कीट है, सिंगिंग जो गाता है, जिसको झिंगूर बोलते हैं हिंदी में। ग्लिमर, ग्लिमर मतलब twinkling. Linnet, linnet a small singing bird. Lapping, lapping क्या होता है? Sound of water striking gentle against shore, जो टक, टकराती है किससे? शोर, किनारे से, जो पानी की लहर, पानी टकराता है और उसकी साउंड बनती है, जो जेंटल आवाज़ आती है, धीरे से आवाज़ आती है। पेवमेंट क्या होता है? फुटपाथ। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखें, what kind of peace, what kind of place is Innisfree? Innisfree कैसी, कैसा प्लेस है, किस प्रकार का प्लेस है, ये आपका क्वेश्चन है। क्वेश्चन ध्यान से समझे बेटा, अगर पोइम आपने ध्यान से समझी है तो क्वेश्चन आप आंसर आप इजीली बना पाओगे और समझ में भी आसानी से आ जाएगा। Innisfree is a beautiful and lovely island. तो इनिशफ्री क्या है? एक सुंदर और प्यारा सा आइलैंड है। इट इज अ प्लेस, ये ऐसा प्लेस है फुल ऑफ नेचुरल ब्यूटी, जहाँ पर प्राकृतिक जो सुंदरता है वो पूरी फुल है, मतलब पूरी प्राकृतिक सुंदरता से भरा हुआ है और पीस यानी शांति से भरा हुआ है एंड कामनेस और शांति से भरा हुआ है, एकांतपन से भरा हुआ है। What three things does the poet want to do when he goes back there? अब पोइट कहता है, क्या कहता है कि तीन चीज़ें कौन सी चाहता है पोइट करना जब वो वापस वहाँ जाएगा, जब वो इनिशफ्री जाएगा तो पोइट क्या करना चाहता है, वो तीन बातें बताएँ। तो आंसर देखिए, फर्स्ट नंबर पे वो क्या कह रहा था, he will build a small cabin, कह रहा था ना छोटा सा रूम बनाऊँगा वहाँ पे, तो एक स्मॉल कैबिन बनाएगा विद क्ले एंड वुड्स। किससे बनाएगा? क्ले यानी मड से और वुड्स से बनाएगा। Second, he will plant nine bean rows, उसने बताया था ना नौ में सेम की रो पंक्तियाँ लगाऊँगा। He will make a hive, और क्या बनाएगा? एक छत्ता बनाएगा for honey bee, honey bee के लिए एक छत्ता बनाएगा। आगे देखिए नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन क्या है, what does the poet hear and see when he visits that land and what is its effect on him. अब क्वेश्चन ध्यान से समझें कि पोइट क्या सुनना और देखना चाहता है, ठीक है, क्या सुनेगा और क्या देखेगा। When he visit, जब वो विजिट करेगा that land, उस धरती पे जब वो जाएगा विजिट करेगा तो वो क्या चीज़ सुनेगा और देखेगा। And what is its effect on him, और उसका इस पर क्या इफेक्ट होगा, क्या प्रभाव पड़ेगा। हिम मतलब किसके लिए आया, पोइट के लिए। पोइट पर उस उसका देखे जो चीज़ वो देखेगा वो विजिट का क्या प्रभाव पड़ेगा। इट्स किसके लिए आया, विजिट्स के लिए, ठीक है। आंसर देखें क्या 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 प्रभाव पड़ेगा, क्या देखेगा, पहले तो ये बताएँगे ना क्या सुनेगा क्या देखेगा। क्या सुनेगा, एट मिडनाइट, आधी रात को, the poet sees the whole island glimmering, glimmering. अब वो ट्विंकलिंग करता हुआ देखेगा ना आधी रात को पूरा आइलैंड क्या कर रहा है, ग्लिमरिंग कर रहा है। ही हियर्स, क्या सुनेगा, the sweet music of cricket, cricket का यानी झिंगूर का, स्मॉल इंसेक्ट का सिंगिंग सुनेगा। He also sees small birds flying and making noise in the evening sky. और क्या करेगा, ऑल्सो मतलब भी, सीज देखेगा, वो क्या देखेगा, स्मॉल बर्ड्स को देखेगा फ्लाइंग उड़ते हुए, विंग्स आया था ना पोएम में, तो उड़ते हुए देखेगा। और क्या देख, सुनेगा, मेकिंग नॉइज, उनको नॉइज करते हुए सुनेगा इन the evening sky, शाम को आसमान में। ये अब सेकंड, ये तो एक क्वेश्चन था। सेकंड पूछा था कि what is its effect, क्या प्रभाव पड़ेगा पोइट पे। It gives a peace to his heart, ये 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 क्या करेगा उसको, ये उसको पीस देगा, शांति देगा। किसको, हार्ट को, कि पोइट के हार्ट को ये बहुत ज़्यादा शांति देगा। क्या, जो नॉइज है बर्ड्स की, जो सिंगिंग बर्ड्स हैं, ठीक है। अब सेकंड क्वेश्चन देखिए, थर्ड पार्ट, फर्स्ट क्वेश्चन का third part, what does he hear in his heart's core even when he is far away from Innisfree? Innisfree से हालाँकि वो फार अवे है, मीलों दूर है, काफ़ी दूर है, तो भी what does he hear, क्या सुन रहा है, इन his heart core, हर मतलब हृदय की गहराइयों में क्या सुन रहा है पोइट, जबकि वो मीलों दूर है। आंसर देखें, the poet hears the lake, poet क्या है, लेक वाटर को सुन रहा है, lapping against shore rocks in his heart's core, जो क्या कर रही है, वो किनारे से टकरा कर छम छम की आवाज़ कर रही है, जो उसको पोइट सुन रहा है। सेकंड क्वेश्चन देखें, by now you may have concluded that Innisfree is a simple natural place full of beauty and peace. आप देखो ध्यान से क्वेश्चन को समझो कि नाउ, बाय now अब तक, you may have conclude, तुमने निष्कर्ष निकाल लिया होगा कि इनिशफ्री एक सिंपल साधारण सी नेचुरल प्लेस है, प्राकृतिक प्लेस है, फुल ऑफ ब्यूटी, जो किससे भरा हुआ है, ब्यूटी से, सुंदरता से भरा हुआ है, एंड पीस और शांति से भरा हुआ है। अब क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन पूछ रहा है एग्जामिनर कि how does the poet contrast, poet कैसे कंट्रास्ट कर रहा है, कंट्रास्ट मतलब तुलना कर रहा है, इट इसकी, with where he now stands, poet अब जहाँ खड़ा है उससे इसकी तुलना कैसे कर रहा है, किसकी, इनिशफ्री की, कैसी जगह है, आपने क्वेश्चन में पढ़ा अभी। अब क्या हिंट भी दे रहा है कि read the stanza third, stanza third पढ़ें। देखो ये रोमन में कॉमन सी बात है, कई बच्चे ऐसे लिख देते हैं जो कम्प्लीटली रॉन्ग होता है। जब रोमन लिखोगे तो आप ये तीनों वन अलग अलग लिखोगे, तो ये राइट वे है लिखने का। और कई बच्चे जैसे 9th class लिखते हैं ना, ऐसे रोमन में लिखेंगे और टी एच लगा देंगे, तो ये बिल्कुल रॉन्ग है बेटा। रोमन अपने आप में फ्री है। नाइन ऐसे नाइन्थ लिख सकते हो, लेकिन ऐसे नाइन लिखना है तो नाइन ऐसे ही लिखोगे, इस पे आप टी एच वगैरह नहीं लगाओगे क्योंकि रोमन अपने आप में फ्री होते हैं, ठीक है। ये तो खैर कॉमन नॉलेज की बात थी। आप क्वेश्चन देखिए ध्यान से, आंसर क्या था, पोइट को, क्वेश्चन था कि पोइट कैसे कॉन्ट्रास्ट कर रहे हैं। The poet is standing on road side way in London. Poet कहाँ खड़ा है, पोइट खड़ा है ऑन रोड साइड पे खड़ा है, road side way, road side way कौन सा हुआ है, साइड के रोड के साइड में यानी फुटपाथ पे खड़ा है इन लंदन, लंदन में। It is a peaceful of no sorry it is a place full of noise. ये एक ऐसा प्लेस है, ऐसी जगह है फुल ऑफ नॉइज, जो पूरे शोर शराबा से भरा हुआ है। नॉइज मतलब शोर, एंड पोल्यूशन और प्रदूषण से भरा हुआ है। इन this way, इस तरीके से ही कॉन्ट्रास्ट, वो तुलना करता है this place, इस स्थान की, टू इनिशफ्री आइलैंड, इनिशफ्री की आइलैंड से तुलना करता है कि यहाँ पे तो नोज नॉइज और पोल्यूशन है और वहाँ पे कैसे शांति है, तो ऐसे कॉन्ट्रास्ट कर रहा है। क्वेश्चन नंबर थ्री देखें। Do you think Innisfree is also a place? क्या आप सोचते हैं कि इनिशफ्री एक जगह है, ओनली मतलब केवल एक जगह है, और अ स्टेट ऑफ माइंड या आप उसकी मन की स्थिति है यानी कल्पना है। Does the poet actually miss the place of his boyhood days? क्या पोइट वास्तव में अपने बॉयहुड डेज को एक्चुअल में प्लेस था क्या? Does the poet actually, actually मतलब वास्तव में मिस, मिस कर रहा है उस प्लेस को, उस जगह को, ऑफ his boyhood days, जो उसके बचपन के दिन थे। The Innisfree is, answer देखें, ध्यान, ध्यान से समझो इसको। Innisfree is both an actual place, Innisfree क्या है? दोनों है, बोथ मतलब दोनों है, क्या क्या? एन एक्चुअल प्लेस, एक वास्तविक प्लेस भी है, and also a state of mind, और एक कल्पना भी है, स्टेट ऑफ माइंड भी है, उसकी माइंड की कल्पना भी है। कैसे? The poet had spend his childhood at Innisfree, poet ने अपना क्या किया था? स्पेंड किया था टाइम को, चाइल्डहुड को, बचपन को बिताया था एट इनिशफ्री, इनिशफ्री में बचपन को बिताया था। Now he lives in a big city, अब वो कहाँ रहता है? एक बिग सिटी, बड़े शहर में, which is far away from natural beauty of Innisfree, जो इनिशफ्री की जो प्राकृतिक सुंदरता है उससे मीलों दूर है, काफ़ी दूर है, ठीक है। He longs for to go back, अब वो क्या कामना कर रहा है? वापस जाने की कामना कर रहा है, टू that place, उस जगह पे, ऑफ पीस, जहाँ पे शांति है, एंड ब्यूटी फॉर एवर, जहाँ हमेशा ब्यूटी और शांति बनी रहती है, उस प्लेस पे पोइट वापस जाना चाहता है। अब सेकंड पार्ट देखिए, सेकंड पार्ट में क्या था?
Look at the words the poet uses to describe what he sees and hear at Innisfree. अब वर्ड्स को ध्यान से देखें और जो पोइट ने यूज किए हैं क्या डिस्क्राइब करने के लिए, क्या वर्णन करने के लिए कि जो पोइट देखता है और सुनता है इनिशफ्री में। बी लाउड ग्लैड, ठीक है, बी मतलब मधुमक्खी का शोर, ग्लैड मतलब open space, evening full of linnets wing, lake water lapping with low sound, ठीक है। अब ये जो फ्रेजेज हैं जो यूज किए हैं पोइट ने, इसमें पोइट क्या, क्या पूछ रहे हैं, what picture do these words create in your mind. ये सभी वर्ड्स आपके माइंड में कौन सी पिक्चर क्रिएट कर रहे हैं, कैसी पिक्चर बना रहे हैं आपके माइंड में, ये आपका क्वेश्चन है। अब वन बाय वन हम इन, इनको डिस्कस करेंगे। Bee land glad, bee land glad का मीन्स क्या है, the poet hear the pleasing noise of the bee in the orchard of Innisfree island. Poet क्या सुन रहा है, प्लीजिंग मतलब सुखद नॉइज, किसकी, जो प्लेजेंट साउंड है, किसकी, बीज की, मधुमक्खियों की, on the orchard of Innisfree, Innisfree की आइलैंड में जो बाग हैं उनमें साउंड सुन रहा है। सेकंड देखिए, evening full of linnets wing, linnets, linnets किसके लिया था, स्मॉल सिंगिंग बर्ड्स, याद आया पोइम में पढ़ा था। अब देखें, the poet sees that at the evening time, poet क्या देखता है कि इवनिंग टाइम में, शाम के टाइम में क्या देखता है, स्काई ऑफ इनिशफ्री, स्काई आसमान देखता है इनिशफ्री का। Island is filled with small singing birds, क्या देखता है पोइट, पोइट इनिशफ्री का आसमान देखता है जो स्मॉल सिंगिंग बर्ड से भरा हुआ है। थर्ड नंबर पे क्या था, lake water lapping with low sounds, lake water झील का पानी छम छम करता हुआ जो धीमी धीमी साउंड कर रहा है। अब देखो, the picture of the water lapping against the shore, ये तो क्वेश्चन वाली लाइन है ना, क्वेश्चन में पूछा था कि कैसी पिक्चर बना रहा है आपके माइंड में, तो हम क्या बोलेंगे, the picture of water lapping against the shore rocks comes to our mind, to his mind, उसके माइंड में क्या आई, and from the very shore very core of his heart he listen that music. अब इसको ध्यान से समझे थोड़ा।
कि जो पिक्चर बना रहा है वाटर की, कैसी छम छम करती हुई, किससे? अगेंस्ट the shore rocks, जो चट्टान से, किनारे के चट्टान से अगेंस्ट मतलब उससे टकराती हुई, कम्स टू his mind, वो उसके माइंड में आती हैं, एंड फॉर्म और बनाती हैं क्या? The very, very मतलब वही, कोर ऑफ his heart, उसकी हृदय की गहराइयों में वही पीस बनाती है। ही लिसन that music, जो म्यूजिक वो सुन रहा था, जैसा म्यूजिक वो सुनना चाहता था, जैसा म्यूजिक वो सुनता था, वैसा ही, वैसी ही उसके हार्ट में फीलिंग आ रही है, वैसी ही बन रही है पिक्चर उसके दिमाग में, ऐसी माइंड में पिक्चर बन रही है उसके हार्ट में जैसी वो म्यूजिक सुन रहा है। अब सेकंड और लास्ट क्वेश्चन देखिए। पीस कम्स ड्रॉपिंग स्लो, कि उसने कहा था ना कि स्लोली धीरे धीरे पीस आ रही है। Dropping from veil of morning to where the cricket sing, उसने क्या कहा था कि सुबह जब अपना पर्दा उठाएगी, पर्दा उठाएगी मतलब शाम का, शाम की जो चादर है, जो पर्दा है, वो सुबह मॉर्निंग उठाएगी, किसके रूप में? क्रिकेट सिंग, जहाँ पर छोटे छोटे कीट गाएँगे। ठीक है। What does these words mean to you, अब ये वर्ड्स का आपके मन में आपके लिए क्या मीनिंग है, ठीक है ना, जो ये लाइन दी है पोइट ने, इस इनका मतलब क्या है। अब क्वेश्चन देखो, what do you think, आप क्या सोचते हैं। Coming drops dropping slow, coming dropping slow, कि धीरे धीरे स्लोली कम्स आ रही हैं। From the veils of the morning, morning के पर्दे में से। What does to where the cricket sing means, अब व्हाट क्या मीनिंग है, to where the cricket sing, जहाँ झिंगूर यानी क्रिकेट स्मॉल सिंगिंग इंसेक्ट क्या गाते हैं, वेयर उसका मतलब क्या है, मीन्स मतलब क्या है। अब आंसर को ध्यान से समझें, कई क्वेश्चन पूछ लिए इसने, one two three, three question पूछ लिए। देखो आंसर क्या है। The poet feels that, poet महसूस करता है कि he has been trans transported to Innisfree island already. अब पोइट क्या फील कर रहा है कि वो ट्रांसपोर्ट हो गया, मतलब ट्रांसपोर्टेड मतलब वो जा गया, चला गया है कहाँ, इनिशफ्री आइलैंड में ऑलरेडी, मतलब पहले से ही चला गया है। ठीक है। His stifled soul longing, longs for the divine peace of that land. अब जो स्टिफल्ड, उसकी जो स्टिफल्ड सोल है, जो वो क्या लॉन्गिंग कर रही है? लॉन्गिंग फॉर डिवाइन पीस, वो डिवाइन पीस, वो दैविक शांति के शांति चाहती है उस आइलैंड में, यानी उसकी जो घबराई हुई सोल है, जो तड़पती हुई सोल है एक टाइप से, जो मतलब शोर शराबे से परेशान है, परेशान हुई सोल है, स्टिफल्ड मतलब परेशानी लगा लेते हम, हिज उसकी जो परेशान सोल है, जो आत्मा है, वो शांति ढूंढ रही है वहाँ पे, ठीक है ना, शांति चाह रही है। वेयर द इंसेक्ट सिंग, अब क्वेश्चन पूछा था ना, वेयर द इंसेक्ट सील, इसका मतलब क्या है? The where where the insect sing a melodious song in the morning, उसने बोला था ना कि जहाँ पे वो सुंदर गीत गाएँगे, मेलोडियस मतलब मधुर गीत गाएँगे मॉर्निंग में। Where the nature is oozing in small drops of mist and fog, fog मतलब धुंध, मिस्ट क्या होती है, जिसको ओस बोलते हैं ना, ओस की ड्रॉप्स के रूप में वो गिरेगी, यानी ऊजिंग होता है एक तरह, तरह से लीक होना, ठीक है ना, वो रिसेगी मतलब प्रकृति कैसे कैसे बाहर आएगी, फोस्ट के फोग के रूप में और मिस्ट के रूप में ड्रॉप्स बन के बाहर आएगी। तो ये आपके क्वेश्चन आंसर थे। I hope आपको समझ में आ गए होंगे। ध्यान से करते रहें, पढ़ते रहें।